नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं PM eVidya channel, channel number 10 और NCERT का OFFICIAL YouTube Channel. आप सभी का स्वागत करती हूं मैं रेणु भट्ट अपने इस लाइव फोन इन प्रोग्राम में। और आप सभी देखने वालों को हम बता दें कि हम ये सत्र लेकर आए हैं हिंदी के 10वीं कक्षा के विद्यार्थियों के लिए और बहुत ही रोचक पाठ हम आपके साथ साझा करेंगे आज के इस सत्र में। शीर्षक है अब कहाँ दूसरे के दुख से दुखी होने वाले। ये कहानी है जो लिखी है सुप्रसिद्ध हिंदी और उर्दू शायर, लेखक और गीतकार निदा फ़ाज़ली ने। और इसके बारे में आपको विस्तार से जानकारी देने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है हमारी विशेषज्ञ। चलिए उनसे मुलाकात करते हैं। आप हैं डॉक्टर अपाला भार्गवी, आप टीचर और कंसल्टेंट हैं हिंदी से। मैम आपका बहुत बहुत स्वागत है।
आप सभी का भी बहुत बहुत स्वागत।
और अपने सभी देखने वालों को हम कहेंगे कि बच्चों, अगर आपके मन में कोई भी सवाल आए, कुछ जानना चाहते हैं या कुछ पूछना चाहते हैं तो बेझिझक आप हमसे जुड़ सकते हैं। आप हमें फ़ोन करेंगे हमारे टेलीफोन नंबर पर जो है double eight double zero double four zero double five nine, या फिर आप हमें ईमेल कर सकते हैं हमारे ईमेल एड्रेस पे जो है D T H dot class tenth at the rate C I E T dot N I C dot I N. और इनकेस आप हमसे लाइव स्ट्रीमिंग के थ्रू जुड़े हैं, यानी कि हमारे NCERT official YouTube channel पर हैं, तो आप लाइव चैट बॉक्स में जाएंगे, अपना कमेंट ड्रॉप करेंगे। इन तीनों ही माध्यमों से आप हमसे जुड़ सकते हैं अपने सभी सवालों के साथ, अपनी सभी क्वेरीज के साथ। अगर बात कोई साझा करना चाहते हैं तो आपके स्वागत है आपके सभी feedback का और आपकी बातों का। तो मैम, जब तक हमारे बच्चे और हमारे दर्शक हमसे जुड़ते हैं, हम आपकी तरफ रुख करेंगे। और जैसे हमने बताया कि ये पाठ लिखा है निदा फ़ाज़ली साहब ने, जो अपने आप में एक बहुत जाना माना नाम है।
जी।
अगर हम उनकी रचनाओं की बात करें तो ये समय तो छोटा पड़ेगा, लेकिन फिर भी हम आपसे जानना चाहेंगे निदा फ़ाज़ली सर के बारे में, उनके बारे में कुछ ऐसी बातें जो आप हमारे सभी दर्शकों के साथ साझा करना चाहें।
जी बिल्कुल। हम्म। हाँ, जैसे कि निदा फ़ाज़ली, ये बाकी सारी चीज़ें, उनका नाम, ये उपनाम था, ये उन्होंने लेखन के लिए ये नाम रखा फ़ाज़ली।
अच्छा।
और अ, फ़ाज़ली का निदा का अर्थ होता है स्वर, आवाज़।
हम्म।
तो आवाज़ ही बन गए वो एक पूरे बड़े कौम की अपनी अपनी लेखन शैली से उन्होंने आवाज़ बनने का काम किया।
हम्म।
और पत्र पत्रिकाओं में इन्होंने काम किया। कई ऐसे प्रसिद्ध अखबार थे और पत्रिकाएं थीं जिनके लिए इन्होंने पत्रकारिता की। सबसे बड़ी चीज़ कि इन्हें इनके इन्हें इनकी शायरी के लिए जाना जाता है। फिल्मी संगीत जो अस्सी के दशक की, अस्सी से नब्बे के दशक की जो फिल्में आईं, उसमें इन्होंने काफ़ी कुछ लिखा।
हम्म।
रजिया सुल्तान बहुत ही प्रसिद्ध फिल्म थी, उस फिल्म में एक कई ऐसे गीत इन्होंने लिखे जो आज भी अमर हैं।
हम्म।
इस तरीके से फिल्म से उनका जुड़ाव रहा। और सबसे बड़ी चीज़ कि इनकी जो शायरी है, इनको इसके लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया। खोया हुआ सा कुछ, ये उनकी रचना थी जिसके लिए इन्हें वर्तमान काल का कबीर कहा जाता है।
हम्म।
ऐसा इसलिए कहा जाता है, इनके ही शब्दों में हम इसे देखें तो इन्होंने कहा खुद के बारे में कि मेरी शायरी बंद कमरों से बाहर निकलकर चलती फिरती ज़िंदगी का साथ निभाती है। एक तरह से मैं अपनी जबान तलाश आ, अपनी जबान तलाश करने सड़कों पर, गलियों में, जहाँ शरीफ जहाँ शरीफ लोग जाने से कतराते हैं, वहाँ जाकर अपनी जबान लेता हूँ। ये बेसिकली इन, इनकी जो है शायरी है और इनकी रचनाएँ जो हैं बंद बंद कमरों से बाहर निकलकर सामाजिक सरोकार से साबका रखती हैं, उनसे जुड़ती हैं, इसलिए इन्हें कबीर कहा गया आज का। तो एक तरह से इनके बारे में ये परिचय ही काफी है।
हम्म।
अब जो इनके बारे में हमें जानना चाहिए वो ये है कि किस तरह की रचनाएँ इन्होंने, ये जो पाठ है वो मुख्यतः मूल रूप से ये पाठ कहानी है।
हम्म।
और जैसा कि आप देख रही हैं इस पाठ का नाम बहुत ही आ, अलग तरीके का है।
मैम बहुत अलग है और सुनने में बहुत रोचक लग रहा है, दिलचस्प लग रहा है और जिज्ञासा हो रही है।
हाँ बिल्कुल।
अगर मुझे हो रही है तो मुझे लगता है कि हमारे जो विद्यार्थी हमारे साथ जुड़े हैं दसवीं कक्षा के, उन्हें यकीनन जानने में जिज्ञासा हो रही होगी कि वो जानना चाहते हैं कि ये पाठ आखिर किस बारे में है, किस विषय में है। जी मैम।
तो इनका जो इनका जो ये ये कहानी जो है मूलतः वो धार्मिक ऐतिहासिक जो उदाहरणों को लेते हुए, धार्मिक और ऐतिहासिक ऐसे हर धर्म की रचनाओं से, जैसे कुरान से, बाइबल से, हिंदू महाभारत जो महाकाव्य है उससे इन्होंने कई ऐसे छोटे-छोटे उदाहरण लिए और ये बताया कि अब कहां दूसरों दूसरे के दुख से दुखी होने वाले, यानी एक कभी ऐसा रहा होगा तभी ये बात कही उन्होंने कि दूसरों के दुख से भी लोग पीड़ित हुआ करते थे, आहत हुआ करते थे। ये कब होगा? जब हम किसी को बहुत ही भावनात्मक रूप से हम किसी को समझें। ये पाठ पहली शुरुआत होती है इसमें बाइबल के एक सोलोमान, सोलोमो, सोलोमेन है जिसका नाम, और आ, उसे कुरान में उसी को, उसी व्यक्ति को सुलेमान कहा गया। ये दोनों जो व्यक्ति हैं एक ही व्यक्ति की कहानी है, अलग-अलग ग्रंथों में अलग-अलग नाम से उन्हें पुकारा गया। और ये दोनों जो हैं इन, इस, इनकी चर्चा होती है मानवीय संवेदनाओं को लेकर के। यहाँ इसकी पा, इस पाठ में इसकी इसका ज़िक्र होता है। और घटना घटती है कि सु, सु, सुलेमान एक बार अपनी पूरी लाव, अपने लाव लश्कर के साथ निकलते हैं और घोड़ों की टाप को सुनकर जो चींटियाँ चल रही होती हैं वो घबरा जाती हैं और घबराती हैं और अपने कहती हैं कि चलो अपने बिल में चलो, फौज आ रही है। यह सुनते ही सुले, सुलेमान जाते हैं और चींटियों से कहते हैं कि घबराओ नहीं, सुलेमान को खुदा ने सबके सबका रखवाला बनाकर भेजा है। चींटियों ने उनके लिए ईश्वर से दुआ की और सुलेमान मंजिल की ओर बढ़ गए। ये घटना एक छोटी सी उदाहरण वो देते हैं, एक छोटा सा उदाहरण देते हैं। आगे वो फिर एक सिंधी कवि की, महाकवि की, जिनका नाम शेख अयाज होता है, उनके बारे में एक उदाहरण देते हुए कहते हैं कि उन्होंने एक बार जब वो खाना खा रहे होते हैं, अपनी माँ उनको, उनके आगे खाना परोसती हैं और अचानक उन्होंने अपने बाजुओं पर चींटे को देखा और चींटे को देख करके अचानक देखा और वो उन्होंने खाना रोक दिया और रोक कर जा, तब उनकी माँ ने पूछा उनसे कि ये क्यों, कहाँ खाना अच्छा नहीं लगा? तब उन्होंने कहा कि नहीं नहीं, किसी का बसेरा मैंने छीन लिया है, मैं जा रहा हूं उसके उसके घर तक छोड़ने, और वो कुएँ के पास जाकर उस चींटे को वहाँ छोड़ आते हैं। इस तरह की, इस तरह की घटना ये उदाहरण देते हैं। फिर यही उदाहरण देते हुए आगे बढ़ते हैं लेखक निदा फ़ाज़ली ने आगे जाकर के नूह का जिक्र किया, जो अरब, अरब का, आ, के, के पैगंबर, अरब का रहने वाला है और पैगंबर माना, माना जाते हैं, माना जाता है नूह। तो नूह एक बार ऐसे ही जाते हैं और उनको रास्ते में एक कुत्ता, जो घायल कुत्ता है, वो मिलता है और उस कुत्ते को देख करके उन्होंने कहा कि अरे हट, उसे दुत्कारते हैं। और ये दुत्कारने के बाद कुत्ते ने आवाज दी और कहा कि जिसे तुम न मैं अपनी मर्जी से कुत्ता बना हूँ और न तुम अपनी पस, पसंद से इंसान बने हो, बनाने वाला सबका तो वही एक है। यह बात सुनते ही नूह बुरी तरह से दुखी होते हैं, आत्मग्लानि में जाते हैं और निरंतर सालों साल वो रोते रहते हैं। ये छोटी-छोटी घटनाएँ देकर लेखक ये बताना चाहते हैं कि एक वक्त मानवीय संवेदनाएँ, प्रकृति के प्रति मनुष्य का दायित्व इतने उत्कर्ष पर था, आज क्या वो छीज रहा है, वो घट रहा है? इस पर चर्चा इस पाठ में की जाती है।
तो ये घटना घटती है यहाँ, और उसके बाद अब सिर्फ बाइबल और कुरान का ही उदाहरण नहीं दे रहा लेखक। लेखक युधिष्ठिर से की भी बात करता है। महाभारत के पात्र हैं युधिष्ठिर। जब स्वर्ग जा रहे हैं, सारी उनका उनका पूरा का पूरा परिवार खत्म हो जाता है युद्ध में, कौरव पांडवों के युद्ध में 18 दिनों तक जो चलता है, उस युद्ध के बाद एक लंबा समय गुजरता है, राजकाज पूरा समेट लिया जाता है, सब खत्म होता है, स्वर्ग जा रहे होते हैं युधिष्ठिर। धीरे धीरे उनके साथ जितने भी चलने वाले थे सब साथ छोड़ देते हैं और बचता है कौन? एक कुत्ता, जो उनका अंत तक साथ निभाता है। तो यानी सिर्फ मनुष्य ही दूसरों से प्यार नहीं करता, दूसरों के प्रति मनुष्य को ही वफादारी नहीं दिखानी चाहिए। दूसरे भी पशु पक्षी जितने जो बोलते हों न बोलते हों, वे सभी दूसरों के प्रति वफादारी और दायित्व अप, अपने अपने तरीके से निभाते हैं। तभी तो हम आज विज्ञान के भी की भी बात करें तो फूड चेन बनता है, हर हर प्राणी एक दूसरे पर निर्भर करता है। तो किसी न तरी किसी न किसी तरीके से जुड़ा होना, वो जुड़ा होना ही हमारा दायित्व है। तो इस तरह पशु पक्षियों के प्रति, प्रकृति के प्रति हमारा हमारी संवेदना होनी चाहिए, हमारा दायित्व होना चाहिए। ये तो है ही। पाठ में आगे जाकर के लेखक एक और इशारा करते हैं।
हम्म। जी।
वो इशारा ये है कि हम अपने अपनी आधुनिकता आधुनिकता के नाम पर हम निरंतर प्रकृति का दोहन कर रहे हैं। हम कभी आ, सुनते हैं कि पास के जंगल काट दिए गए। अभी आप पूरे देश भर में सुन रहे हैं, तरह तरह की घटनाएं घट रही हैं।
हम्म।
अभी बेंगलोर में घटना घटी, ऐसी बाढ़ आई और चर्चा हुई कि वहां जो बेंगलोर में जो छोटे छोटे पहले बावली गच्ची, जिसे गच्ची बावली और इस तरह के नामों से, तालाब के नाम से जानते थे, उन सबको लोग मनुष्य ने आधुनिकता के नाम पर पाट दिया, ढक दिया और ढकने के बाद उस पर एक तरह का अतिक्रमण है। आप सिर्फ पशु पक्षियों को ही आ, आप नहीं बेघर कर रहे, आप आप पशु पक्षियों के साथ साथ आप प्रकृति का के जैसे नदियों के नदियों पर अगर को आप के, के किनारों को आप आगे की ओर ढकेलते हैं, नदी को धकेलते हैं, नदी नदी के पाट को और चौड़ा करने के बदले आप क्या कर रहे हैं, हम क्या कर रहे होते हैं?
जी। मैम अ, आपको रोक रही हूँ।
हम
जैसे हम इस पाठ की अगर बात करें, जैसे आपने बताया इस पाठ में काफ़ी कुछ सम्मिलित किया गया निदा फ़ाज़ली साहब द्वारा।
जी। जी जी।
हम देखें तो ये पाठ समय में थोड़ा कुछ समय पहले का लिखा गया है, लेकिन ये चीज़ जो बातें हैं वो आज भी उतनी प्रासंगिक हैं जितनी उस समय में थी और आज मुझे लगता है कि ज़- आज थोड़ी ज़्यादा प्रासंगिक है।
हाँ हाँ। बिल्कुल यही,
तो क्या हमने उस इस बीते समय में कुछ भी सीखा नहीं है?
बिल्कुल। नहीं, बिल्कुल बिल्कुल हमने नहीं सीखा।
हुँ।
तभी तो अनुपम मिश्र जैसे लोगों को ये किताब लिखनी पड़ रही है कि ताल, आज भी खड़े हैं तालाब।
हुँ। हुँ।
और इस तरह के किताबों से, और अभी जो हम सुनते हैं कि तरह तरह के जो बच्चे पर्यावरण को लेकर आवाज उठा रहे हैं, ऑस्ट्रेलिया में गर्मी का बढ़ना, भारत में अभी आज देखिए, अभी मौसम है बरसात के खत्म हो जाने का, और पूरे देश में झमाझम बारिश हो रही है और बारिश कहर बनकर टूट रही है।
हुँ। हुँ। हुँ।
वो सिर्फ क्यों हो, ऐसा क्यों हो रहा है?
जी।
क्योंकि हमने प्रकृति के पूरे जो उसका जो अपना रिदम था, हमने उसे तोड़ दिया, हमने उसे रोक दिया।
हाँ। जी। तो मैम हमने हम ये कह सकते हैं कि हमने उसका इस्तेमाल नहीं किया, हम उसके साथ उसकी केयर करते हुए आगे नहीं गए, बल्कि हमने उसका दोहन किया है।
उसके साथ हाँ, हम उसका दोहन किया है, उसका अतिक्रमण किया है।
जी। हुँ।
सागर को हमने धकेला और वहां शहर बसा दिया।
हुँ। जी।
पूरा इलाका नदियों को घेर करके, नदियों को और पीछे की ओर धकेल करके हमने वहां अतिक्रमण किया, तालाब ढक दिए, कुएं तालाब, जहां जो प्रकृति का जो रिदम है, उस रिदम को हमने किसी न किसी तरीके से आधुनिकता के नाम पर हमने उसे तोड़ा है, रौंदा है।
हुँ। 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 जी।
तो इसका असर
जी। हुँ।
आज हम देख रहे हैं, निरंतर देख रहे हैं।
आज भी जी, और हम अगर नहीं सुधरेंगे तो हमारी आगे आने वाली जो पीढ़ी है, वो भी इसका दुष्प्रभाव झेलेगी। और मैम यहाँ पे एक और बात हम शेयर करना चाहेंगे, साझा करना चाहेंगे आपसे। जब हम बात करते हैं प्रकृति प्रेम की या कुछ ऐसी बेसिक चीज़ें होती हैं, मूलभूत चीज़ें होती हैं जो बच्चा अपने घर से सीखता है।
जी। हाँ जी, बिल्कुल।
अगर मैं एक छोटी-सी बात अब आपके साथ अ, साझा करूँ कि जब हम छोटे थे और हम अ, पार्क में जाते थे घूमने के लिए, तो शाम को खेलते-खेलते, मस्ती करते हुए पेड़-पौधों के पत्ते तोड़ते थे।
जी। हाँ। हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल।
और उस टाइम पे मम्मी डाँटती थी हमको ये बोलकर कि इस टाइम पे पेड़ों को परेशान नहीं करना चाहिए क्योंकि वो सो रहे हैं।
नहीं करना चाहिए। जी बिल्कुल, बिल्कुल। और मजेदार है कि देखिए आपने ये चर्चा की और ये इसका जिक्र है, निदा फ़ाज़ली ने भी इसका इसकी चर्चा की है और एक पूरा छोटा सा पैराग्राफ उन्होंने संस्मरण के तौर पर लिखा कि मेरी माँ कहती थी, सूरज ढले आंगन के पेड़ों से पत्ते मत तोड़ो, पेड़ रोएंगे।
जी। हुँ। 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 हाँ। हुँ। हुँ।
ये आज भी हम सुनते हैं, जो आपने बात कही वो यहां कहा जा चुका है।
जी। हाँ जी। हुँ। हुँ।
दिया बाती के वक्त फूलों को मत तोड़ो, फूल बद्दुआ देंगे।
जी।
दरिया पर जाओ तो उसे सलाम किया करो। अब कल्पना करिए, हम जो नदी की पूजा करते हैं, गंगा को मां कह रहे हैं, यमुना को की पूजा कर रहे हैं, वो पूजा करने का कारण क्या है?
हुँ। हुँ। हुँ।
हम उसकी लय को बरकरार रखें ताकि वो हमारे साथ, वो भी हमारे साथ वही दोस्ती रखे, वही हमारा, हम उसकी संतान हैं, इस तरह से वो हम, हमारा भी फर्ज है और मां अगर उसे मान रहे हैं तो मां का भी अपना दायित्व है।
हुँ।
तो एक हमारे बीच एक रिदम बने, पेड़ पौधे, पशु पक्षी, नदी तालाब, इनका मनुष्य के साथ एक गहरा संबंध बने, इसकी कोशिश की चर्चा करते हुए लेखक करता है।
हुँ। हुँ।
और लेखक यही बात नहीं कहते, लेखक आगे बता बताते हैं कि अपनी एक चर्चा करते हैं जो बहुत इस पाठ का मूल आ, लिखने का कारण होता है कि वो अपनी एक अपना एक संस्मरण सुनाते हैं कि उनकी माँ
हुँ। हुँ।
ऐसी थी कि एक बार उनके घर के घर में कबूतर ने दो अंडे दिए और उनकी माँ क्या करती हैं, वो कबूतर अचानक एक बिल्ली का बिल्ली आती है और एक अंडे को तोड़ देती है।
जी। जी।
उनकी माँ दुखी होती हैं और दुखी होने के बाद उनकी माँ ने सोचा कि दूसरे अंडे को किसी तरह बचा लूं और बचाने के क्रम में उनकी माँ के ही हाथ से वो अंडा फूट जाता है।
हुँ। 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 टूट जाता है।
और उनकी माँ ठीक वैसे ही जैसे पूरे जीवन नूह रोते रहे, पैगंबर नूह रोते रहे, ठीक उनकी माँ सालों साल रोती रही, इस अपराध में रही कि उनके हाथ से कबूतर का एक बच्चा
हुँ।
जिसके लिए वो कबूतर के जोड़े तड़पते रहे, वो उनके हाथ से टूट गए।
हुँ। टूट गया।
तो वैसा वक्त भी था। और आज पाठ के अंत में वो कहते हैं कि एक वक्त आज है जब मेरी पत्नी जिक्र करती हैं कि हर रोज पर आ, उनके उनके घर के रोशनदान पर बरसोआ में ये घर है और रोशनदान पर अचानक दो अंडे कबूतर देते हैं और आकर के वो पक्षियों के अंडे को देखकर, क्योंकि वो अंडे हर दिन अंडे को और बच्चे बड़े होते हैं तो बच्चों को दाना देने के लिए कबूतर आते, पक्षी आते हैं।
हुँ। हुँ। हुँ।
और इससे क्या होता है, उनकी जो लाइब्रेरी होती है, जो किताबें होती हैं, वहां जो रखे हुए सामान होते हैं, वो सामान टूट जाते हैं।
हुँ।
तो पत्नी तंग आ जाती है और तंग आकर पत्नी ने उस उस जगह जहां उनका यानी उन पक्षियों का आशियाना था, एक जाली लगा दी और उसके कारण उनके बच्चे को दूसरी जगह कर दिया।
जी।
उनके आने की खिड़की को भी बंद किया जाने लगा।
हुँ।
खिड़की के बाहर अब दोनों कबूतर रात भर खामोश और उदास बैठे रहते हैं, मगर अब न सोले सोलोमेन है जो उनकी जमा जबान को समझकर उनका दुख बांटे, न मेरी मां।
हुँ। हुँ।
यह पाठ कहते हुए जो उनके दुखों में सारी रात नमाज काटे, ऐसी मां जो संवेदनाओं से भरी थी, दुनिया में हमें ऐसे ही होना चाहिए।
हुँ। हुँ। जी।
आज आप सुन रहे हैं उदाहरण के लिए कि मोदी जी एक पूरी की पूरी खत्म हो गई थी चीतों की प्रजाति, प्रधानमंत्री हमारे चीते लेकर आए।
हुँ। हुँ। मैम यहाँ पर हम आपको बता दें कि 3 मिनट का समय और शेष है हमारे सत्र में।
हाँ हाँ जी, तो ये चर्चा इसलिए क्योंकि इसी तरह प्रकृति में असंतुलन होगा और कई प्रजातियां नष्ट हो जाएंगी।
जी, हाँ। हुँ। हुँ।
तो हमें प्रकृति के प्रति निरंतर संवेदनशील होना है, उनके प्रति हमें अपना दायित्व समझना है और हमें ये कोशिश करनी है निरंतर कि हम प्रकृति को कुछ दें सकारात्मक रूप से, उनका अतिक्रमण न करें, नदियों को और बहने दें और तालाब, बावली ये बनाएँ ताकि जो असंतुलन है वो खत्म हो।
हुँ। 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 हुँ।
और जो आज हम जो झेल रहे हैं पूरा अलीगढ़, फरीदाबाद जैसे जो आसपास मेट्रोपॉलिटन शहर जो बन रहे हैं, वो सभी एक किसी न किसी तरह से तकलीफ से घिरे हुए हैं।
हुँ। हुँ। मैम जैसे आपने कहा कि बावली बनाना चाहिए और नदियों के प्रति भी लोगों को संवेदनशील होना चाहिए, ये बात अच्छी है और ये बात ऐसा होना चाहिए।
तो जी। हम्म।
लेकिन अगर हम बहुत बड़े-बड़े कार्य ना करें, बहुत बड़े-बड़े प्रयास ना करें, क्योंकि बावली बनाना हर किसी के लिए संभव नहीं है।
हाँ। जी। संभव नहीं।
तो लेकिन कुछ ऐसे छोटे-छोटे प्रयास होंगे जो बहुत ही संक्षेप में हम आपसे जानना चाहते हैं कि हमारे बच्चे देखें और एक बेहतर कल की शुरुआत हमारे बच्चों से हो, कुछ ऐसी बातें हाँ जी।
हाँ। कम से कम पेड़ पौधे लगाएँ बच्चे, पेड़ पौधे लगाएँ। और अगर आप जहाँ कहीं अगर इस तरह का अतिक्रमण हो तो ग्रुप बना करके, जैसे अपन बच्चे नुक्कड़ नाटक करते हैं तो नुक्कड़ नाटक के माध्यम से या कहीं ऐसे ऐसी घटना घट रही है, लोग आधुनिकता के नाम पर किसी तरह का ऐसा काम कर रहे हैं जिससे प्रकृति को का दोहन हो रहा हो या अतिक्रमण हो रहा हो, तो बच्चे आवाज बन सकते हैं।
हुँ। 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 हुँ।
आज हम सुन रहे हैं एक बहुत ही प्रसिद्ध बच्ची है जिसने बहुत आवाज उठाई विदेश में जस्ट, तो उस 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 ग्रुप में लोग शामिल हो गए, बहुत सारे, पूरी दुनिया शामिल हुई।
हुँ। हुँ। हुँ।
और इस तरह की घटना बच्चों में जितनी ताकत होती है और जितने बच्चे जिंदा दिल होते हैं, सजग होते हैं, आप और हम मान कर रहे चलें कि हम उतने नहीं होते।
हुँ। जी। हुँ, नहीं, नहीं।
बच्चे बहुत संवेदनशील होते हैं और उनकी आवाज सुनी जाती है, तो इसलिए उन्हें आवाज उठानी चाहिए और जो योगदान दे सकते हो अपने स्कूल के अंदर, स्कूल के बाहर, उन्हें देना चाहिए।
जी। हुँ। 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 जी, बहुत ही छोटे-छोटे प्रयास करने हैं आपको बच्चों, जैसे मैम ने आपको बताया, बहुत बड़े-बड़े प्रयास नहीं करने। अगर हम साफ-सफाई की देखें तो समुद्र की सफाई करने का एक ऑप्शन है आपके पास, नदी की सफाई करने का ऑप्शन है वहाँ और आप पेड़-पौधे लगा सकते हैं।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल।
बहुत ही छोटे-छोटे प्रयास करने हैं, लेकिन ये प्रयास निरंतर होने चाहिए ताकि हमारी अ, प्रकृति जिससे हम बहुत सारी चीज़ें लेते हैं और हम ज़्यादातर लेते ही हैं, हम ताकि उनको कुछ चीज़ें दे पाएँ ताकि हमारी आगे आने वाली पीढ़ियाँ भी उसी बेहतर कल की अ, दिशा में आगे बढ़े जिसकी हम कामना करते हैं।
अब जैसे कि अब अब आपने ये चर्चा की,
मैम समय हमारे पास बहुत कम है, हम इस चर्चा को आगे
जैसे कि आप आ, ये लास्ट बताना, जब आपने चर्चा की, हम जो प्लास्टिक का बैन कर रहे हैं, प्लास्टिक को हमने रोका प्रयोग को, क्योंकि वो खत्म नहीं हो रहा है, ये बच्चे क्लास दसवीं के बच्चे बहुत बखूबी जानते हैं, तो हमें उस तरह की चीजों से बचना चाहिए, पानी के बॉटल का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, इधर उधर फेंकना नहीं चाहिए।
हुँ। हाँ। हुँ। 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 जी। हुँ। हुँ।
ये सब स्कूल में बहुत ही अच्छे तरीके से ट्रेनिंग दी जाती है, तो बच्चों को सिर्फ अमल करना है उन पर।
जी, और और मैम मुझे लगता है कि हमारे बच्चे बहुत स्मार्ट हैं, उनको पता है कि किस तरह से रिसाइक्लेबल चीज़ें यूज़ करनी चाहिए जो रिसाइकिल हो सके और वन टाइम प्लास्टिक तो कम से कम नहीं यूज़ करना चाहिए।
बिल्कुल।
इसी के साथ हम इस सत्र को यहीं पे समाप्त करते हैं जो हम हिंदी के 10वीं कक्षा के विद्यार्थियों के लिए लेकर आए थे।
अपाला मैम, हम आपको बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं कि आप स्टूडियो में आए और आपने हमारे सभी बच्चों को इतने अच्छे से ये पूरा पाठ समझाया।
धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद। और बच्चों, हम अब आपसे इस सत्र से ले लेते हैं इजाज़त, अनुमति। मुझे रेणु भट्ट को दीजिए इजाज़त। आप बने रहिए PM eVIDYA चैनल पर। नमस्कार।